नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali. आपका स्वागत अभिनंदन मेरे प्रोग्राम khelgrahonka में। हम बात करें rashiphal 2019 अर्थात july माह की। हर माह का rashiphal स्टार्ट करने का उद्देश्य यही है कि आने वाले समय से आप पहले से अवेयर हो जाएं, सावधान हो जाएं। यदि अच्छा है तो आपको कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा और आप उस टाइम पीरियड का फ़ायदा अधिक उठा सकते हैं। यदि टाइम पीरियड नेगेटिव है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपने सिर्फ और सिर्फ सेफ साइड में जाना है, प्रोटेक्टिव होकर के अपने आप को रिस्क फैक्टर में से निकाल करके आगे बढ़ना है। यह सिर्फ और सिर्फ गाइडलाइन के तौर पर है, 100% आपके ऊपर ही घटित होगा, यह अंधविश्वास नहीं रखें। ज्योतिष सिर्फ और सिर्फ मार्गदर्शन करता है, 100% आपके ऊपर घटित होगा ऐसा कहीं भी निश्चित नहीं होता है। टोटल पॉपुलेशन को 12 से भाग दे दीजिए तो लगभग 15 करोड़ के आसपास जो लोग आएंगे वो एक ही राशि के होंगे। तो क्या सबको सेम प्रतिफल मिलेगा, सेम रिजल्ट सबको मिलेगा? ऐसा नहीं होगा। आपकी kundali में कौन सा ग्रह बलवान है, कौन से ग्रह की दशा चल रही है, कौन सा ग्रह कितनी डिग्री का है, कौन से आपकी kundali में योग है, वो सब भी आपको इफेक्ट करेंगे। इसलिए आपने कोई नेगेटिव सोच करके परेशान नहीं होना है। और सबसे बड़ी चीज़, अगर कर्म अच्छे करेंगे, कर्म भरपूर करेंगे तो उसका रिजल्ट भी आपको बेटर ही मिलेगा, क्योंकि भाग्य आधारित है कर्म पर। कर्म के बिना भाग्य का भी फल नहीं मिलेगा, भाग्य की अनुभूति नहीं होगी। इसलिए कर्म करने की प्रेरणा सदैव अपने साथ में बनाए रखिए। जो ये प्रोग्राम पहली बार देख रहे हैं उनका स्वागत और अभिनंदन। मैं बात कर रहा हूं आपको july 2019 के rashiphal के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं mesh राशि की। तो राशि का अधिपति ही kundali में नेगेटिव हाउस में अर्थात नीच राशि में। यहाँ पर नीच और उच्च को आपने कंफ्यूजन में नहीं आना है। जो ग्रह पीड़ित है अर्थात नीच राशि का अर्थ ही है जो ग्रह पीड़ित है वो आपको भी ज़्यादा पॉजिटिव नहीं दे करके उसमें कुछ न कुछ कमी करेगा। इसका मतलब ये नहीं कि आपके साथ नेगेटिव करेगा। लाइफ लॉर्ड kundali में सुख भाव में है, इसलिए जहाँ जहाँ वो ग्रह देखेगा वहाँ वहाँ डिस्टर्ब करने का काम कर सकता है। मंगल kundali में 7th house को देखेगा, kundali में 10th house को देखेगा और 11th house को देखेगा। 7th house है डोमेस्टिक लाइफ का अर्थात घर गृहस्थी का। 10th house है जहाँ पर आप जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, वो स्थान, वो एटमॉस्फेयर, वो है कर्म स्थान। और 11th house है गेन। इसलिए मंगल जहाँ जहाँ देखेगा वहाँ वहाँ प्रॉब्लम कर सकता है। लेकिन यही मंगल जो नेगेटिव मंगल है, नीच राशि का मंगल है, ये kundali में उच्च राशि के स्थान को भी देखता है। इसलिए जो जो आपकी वर्किंग स्ट्रेंथ है, वर्किंग प्लेटफॉर्म है, वहाँ पर आपको इंप्रूवमेंट भी देगा, वहाँ पे आपको कॉन्फिडेंस भी बिल्डअप करेगा, वहाँ पे आपको आगे बढ़ने के चांसेस भी देगा। और साथ ही साथ वही मंगल kundali में 11th house को देखता है, गेन को देखता है, तो जो आप एफर्ट करेंगे, जो आप कर्म करेंगे, उसमें आपको बेटरमेंट भी देगा, इंप्रूवमेंट भी देगा और साथ साथ में प्रोग्रेस भी देगा, कॉन्फिडेंस भी देगा। सबसे पहले बात करते हैं finance की।
तो finance लॉर्ड शुक्र है जो कि kundali में बेटर स्ट्रेंथ में है, बेटर प्लेसमेंट पे है, अर्थात finance में आपका नेम फेम भी बढ़ेगा, फाइनेंशियल स्ट्रेंथ भी बढ़ेगी। और यदि कहीं से पैसा आना ड्यू है, पैसा बकाया है, आप एफर्ट कीजिए, वो पैसा आपको मिलने वाला है july 2019 में। जो आपके साथ में घटित हो सकता है वो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। और बार बार मैं एक ही चीज़ बोल रहा हूँ, नेगेटिव से परेशान होने की जरूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अवेयर होना है, सावधान होना है, वो आपकी जीत है। सावधान होने से नुकसान अगर आपका कम हो जाएगा तो आपके लिए बेटर है। आपको ही वो नुकसान अगर बच जाता है तो आपकी वो इनकम है। मान लो 1 करोड़ रुपए आपके पास में है और 10-20 लाख रुपए आपको लॉस होने वाले थे और वो नहीं हुआ, तो वो आपका गेन है, वो आपकी जीत है, वो आपकी success है कि आपने नुकसान को बचा लिया। तो फाइनेंशियली july 2019 आपके लिए अच्छा है, आपके लिए बेटर है, गेन के हिसाब से भी, और जो बकाया ड्यूज़ हैं उनको वापस पाने के लिए भी ये टाइम पीरियड आपके लिए अच्छा है। फिर बात करते हैं एजुकेशन की। तो एजुकेशन में ये जो माह है july 2019 की 17 july तक, क्योंकि 15 जून से लगा करके 17 july तक जो सूर्य है वो मिथुन राशि में रहेंगे। फिफ्थ हाउस का लॉर्ड अपने से 11th house में है, वो अनएक्सपेक्टेड success देगा। अगर आप कोई कंपटीशन के एग्जाम देने वाले हैं july 2019 में 17 july से पहले, तो मैं आपको बोल सकता हूं कि आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा होगा, आपने जो सोचा उससे ज़्यादा बेटर अच्छा एग्ज़ाम होगा और आपका कॉन्फिडेंस बहुत बिल्डअप रहेगा। और यदि कोई इंटरव्यू है तो भी आपको अल्टीमेट success मिलने वाली है, इसलिए आप एडवांस में मेरी ओर से बधाई स्वीकार करें। तो एजुकेशन में ये टाइम पीरियड बहुत अच्छा है। अब बात करते हैं हेल्थ की। हेल्थ का अधिपति kundali में बुध है, वो भी हेल्थ के स्थान से गेन के स्थान में बैठा हुआ है। इसलिए जो भी पर्सन स्किन प्रॉब्लम से रिलेटेड को प्रॉब्लम देख रहे हैं, थ्रोट इन्फेक्शन से प्रॉब्लम है, जिनको बैक पेन है और या जिनको मांसपेशियों का दर्द है, उन लोगों को इस जुलाई माह में राहत मिलेगी, क्योंकि बुध 20 जून से लगा करके 30 जुलाई तक कंटिन्यू कर्क राशि में रहेंगे और कर्क राशि में रहने तक यह आपको हेल्थ में इंप्रूवमेंट देंगे। और हेल्थ को लेकर के ज़्यादा परेशान होने की कहीं ज़रूरत नहीं है कि ये अगर हेल्थ प्रॉब्लम कहीं आती भी है, क्योंकि बुध का सेक्टर है skin problem, pigmentation, throat infections, vocabulary, इन चीज़ों से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होगी, मांसपेशियों से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होगी वो टेम्परेरी होगी, इसलिए परेशान होने की कहीं कोई ज़रूरत नहीं है।
अब बात करते हैं मैरिटल रिलेशन की। सेवंथ हाउस दाम्पत्य सुख है। मंगल वहां पर अपनी चतुर्दृष्टि से देखता है। मंगल का मतलब है आर्ग्यूमेंट करना, मंगल का मतलब है जोश, मंगल का मतलब है जुनून, मंगल का मतलब है बिना फालतू की बातों पर आर्ग्यूमेंट करना, अपना जोश बताना, अपना जुनून बताना, गुस्सा बताना या लड़ाई झगड़ा करना। तो ऐसी सिचुएशन से बचने के लिए एक ही चीज़ का उपाय है कि जब ऐसी सिचुएशन आए तो एक ही चीज़ बोलिए, ठीक है आप सही हो। और मैं ये प्रैक्टिकली तौर पर बोलता हूँ कि हस्बैंड वाइफ जिनके बीच में आर्ग्यूमेंट ज़्यादा होते हैं वो एक ही नियम अपना लें कि सोमवार, बुधवार, शुक्रवार हस्बैंड को दे दीजिए, मंगलवार, गुरुवार, शनिवार वाइफ रख ले। जिस दिन एक कोई आदमी लड़ाई झगड़ा करे उसका जवाब दूसरे दिन दे, उस दिन वो जवाब ही नहीं दे, क्योंकि उसकी चांस ही नहीं है। ये प्रैक्टिकल यदि आपने फॉर्मूला अपना दिया तो आपके घर में लड़ाई झगड़े की संभावना एकदम न्यून हो जाएगी, सबसे कम हो जाएगी और आपकी ज़िंदगी बहुत अच्छी हो सकती है, क्योंकि आपने प्रैक्टिकल होकर के एक प्रकार का उपाय, एक प्रकार का फॉर्मूला अपना लिया है कि जिस दिन एक लड़ाई करे उसका जवाब दूसरा उस दिन दे ही नहीं, अगले दिन ही जवाब दे, क्योंकि उसकी उस दिन बारी नहीं है। जॉब के बारे में या बोल सकते हैं बिजनेस के बारे में, आदमी कोई भी एक ही काम कर सकता है, या तो वो जॉब करे या वो बिजनेस करे। तो जॉब करने वाले लोग हैं उनके लिए भी मैं यही बोलूँगा कि 10th house का लॉर्ड शनि है जो कि 24 जनवरी 2020 तक धनु राशि में ही रहेगा। तो एक केंद्र का अधिपति त्रिकोण में होने से इस सिचुएशन को राजयोग वाली बोलते हैं। तो ये राजयोग वाली सिचुएशन आपके वर्किंग एनवायरनमेंट के लिए, वर्किंग प्लेटफॉर्म के लिए बेटर है। ये जो टाइम पीरियड चल रहा है, इस टाइम पीरियड में स्पेशली आपको जुलाई में ये बोलूँगा कि जो भी आपके ऑफिसर्स हैं, जो भी आपके उच्च अधिकारी हैं, जिन लोगों से भी आपका काम पड़ता है, चाहे वो प्रोजेक्ट मैनेजर हैं, चाहे वो सुपरवाइजर हैं, चाहे जो भी आपसे ऊपर के लेवल पे हैं जिनको आप रिपोर्टिंग करना चाहिए, रिपोर्टिंग करना पड़ता है, आप उन लोगों से उलझिए मत, उनसे प्यार से बात कीजिए, रेस्पेक्ट से बात कीजिए। तो उस सिचुएशन में एक चीज़ सबसे अच्छी हो जाएगी कि एक तो ये टाइम पीरियड आसानी से निकल जाएगा और आपके ऊपर जो एलिगेशन आने वाले हैं वो नहीं आ पाएंगे। क्यों? क्योंकि मंगल की सीधी दृष्टि kundali में सातवीं दृष्टि 10th house पर है और 10th house को मंगल का उच्च राशि का स्थान बोला जाता है। उच्च का मतलब है आपके जो ऑफिसर्स हैं, आपसे ऊपर वाले जो लोग हैं वो हावी रहेंगे, वो बलवान रहेंगे। तो ठीक है, हम जॉब कर रहे हैं तो जॉब करने का मतलब यही है कि हमारी मजबूरी है इसलिए हम जॉब कर रहे हैं, तो अपने को डाउनग्रेड होने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। और ये टेम्परेरी है, हमेशा के लिए नहीं बोल रहा हूँ। अपना स्वाभिमान गिरा करके कभी काम नहीं करना चाहिए। जहाँ पर गलत है उसको गलत को आपने बताना है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ईगो की प्रॉब्लम के कारण हम अपनी ज़िंदगी ख़राब करें, अपना जॉब है, जॉब का एनवायरनमेंट ख़राब करें या इंसल्ट महसूस करें, ऐसा करने से अच्छा है कि okay yes boss, boss is always right, एक फार्मूला भी है तो अपना लीजिए ये फार्मूला।
अब बात करते हैं गेन की। तो गेन का अधिपति अर्थात kundali में 11th house का लॉर्ड शनि है। शनि अपने से 11th house में बैठा हुआ है, तो कोई भी ग्रह अपने से 11th house में हमेशा गेन देने वाली सिचुएशन में ही रहता है। और मैं एक एग्जांपल देता हूं कि सांप का जहर भी वापस दवाई बनाने में काम आता है। कोई भी ग्रह कितना भी खराब हो, फिर भी 11th house में जाने से या 11th स्थान में रहने से सबसे ज़्यादा अच्छा फल मिलता है, सबसे ज़्यादा गेन मिलता है। तो यहाँ पर 11th house का मतलब शनि है। तो जो जो लोग भी, जो जो जातक land and building, building material, construction, hotel restaurant, eatable goods, mining and herbal product, electrical goods, home appliances, acid, salt, paint, in sector में काम करने वाले लोग हैं, उनको इस जुलाई में बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा, बहुत अच्छा गेन होगा। आपकी जो भी आवश्यकताएं, जो भी नीड है वो भी पूरी होगी और साथ ही साथ जो आप गेन करना चाहते हैं उससे ज़्यादा बेटर अनएक्सपेक्टेड गेन की सिचुएशन इसी ढंग से आती है, वो आपको बेटर गेन मिल सकता है। तो यह rashiphal था july 2019 का। थोड़े ही समय में, थोड़े ही दिनों में आपको अगस्त का rashiphal भी देखने को मिलेगा। समय से पहले rashiphal देने का क्रम इसीलिए ताकि आप जो जो प्लान करना चाहते हैं, जो सावधानी रखना चाहते हैं, वो सावधानी आप रख पाएँ। स्वस्थ रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपने बच्चों का ख्याल रखिए। और ये rashiphal कैसा लगा ये ज़रूर बताइए। हमारा उद्देश्य यही है कि आपके भाई बहन, आपके माता पिता, आपकी सोसाइटी, आपकी पत्नी और बच्चे आपको आगे बढ़ता हुआ देखें और हमारा उद्देश्य आपको सहायता करना ही है। कहीं आपको परेशान करना, कहीं आपको नेगेटिव बताना, कहीं आपको डराना, यह उद्देश्य कहीं भी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ आप आगे बढ़ें, आप success हों, यही मेरा मंतव्य है। नमस्कार।